Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम नए लेक्चर से, से स्टार्ट करेंगे कंप्यूटर नेटवर्क। कंप्यूटर नेटवर्किंग कैसे होती है, इंटरनेट कनेक्शन किस तरह से प्रोवाइड होते हैं, कंप्यूटर के अंदर किस तरह से नेटवर्किंग होती है, उसके बारे में सब सीख। कंप्यूटर नेटवर्क, कंप्यूटर नेटवर्क क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है कंप्यूटर नेटवर्क और कैसे वर्क करता है उसके बारे में देखते हैं। Computer network is a system in which multiple computer are connected to each other to share information and resources. Computer network एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पर आप मल्टीपल कंप्यूटर, आप मल्टीपल कंप्यूटर ले लो, ग्रुप मतलब एक से ज़्यादा कंप्यूटर जो है वो कनेक्ट होते हैं एक दूसरे के साथ और क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। उसके जो रिसोर्सेस है उनको शेयर कर रहे होंगे या इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे होंगे, उससे बोलते हैं कंप्यूटर नेटवर्क। मतलब ए नेटवर्क मतलब आपको आइडिया होगा, नेटवर्क मतलब एक से दूसरे तार जो होते हैं वो जुड़े होते हैं। तो इसी तरह से बहुत सारे मल्टीपल कंप्यूटर को एक तार से दूसरे तार से जोड़ा गया होता है, तो उसको बोलते हैं कंप्यूटर नेटवर्क। देखिए मैं आपको ड्राइंग में एक्सप्लेन करती हूँ। तो देखिए ये क्या है हमारे, ये ये ले लो लैपटॉप, सीपीयू, ये सारे चीज़ें क्या हैं, कंप्यूटर ही हैं, राइट। तो इनको किससे, एक किसी वायर या कुछ ऐसा कुछ डिवाइसेस से इनको ज्वाइंट, या तो वाईफाई ले लो, पर आपका जैसे लैपटॉप, आपका फ़ोन और लैपटॉप आप कैसे वाईफाई से कनेक्ट करते हो, राइट, तो उसको वायरलेस कनेक्शन बोल देते हैं। तो इसी तरह से ये वायर से कनेक्टेड है, ये वायरलेस कनेक्शन, किसी ना किसी चीज़ से वो एक दूसरे से कनेक्ट होके क्या कर रहे हैं, अपना रिसोर्सेज शेयर कर रहे हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, कंप्यूटर नेटवर्क। देखिए ये देखिए ये दोनों कंप्यूटर हैं, ये नेटवर्क डिवाइसेस है, ये जो आपके जो वायर दिख रहे हैं और ये जो ये वाईफाई का कनेक्शन जैसा दिख रहा है, ये वायर दिख रहा है, ये क्या है, नेटवर्क डिवाइसेस हैं, और ये जो है आपके कंप्यूटर है। तो ये सारे कनेक्शन हुए हैं, तो इसे क्या बोलोगे आपके, ये कंप्यूटर और ये जो वायर कनेक्शन हुआ है और ये वायरलेस कनेक्शन हुआ है, ये नेटवर्क किसी से ज्वाइंट है और क्या कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं। देखिए वायर्ड है, ये वायर्ड है, ये वायरलेस कनेक्शन है, मैंने जैसे बताया ये वायरलेस कनेक्शन है, ये वायर्ड है, राइट। तो ये क्या कर रहे हैं, अपने कनेक्शन को एक दूसरे के साथ ज्वाइंट करके इंफॉर्मेशन आप इस तरह से ज्वाइन करके एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में शेयर करते सकते हो इंफॉर्मेशन को। तो ये है कंप्यूटर नेटवर्क की डेफिनेशन। अब हम देख लेते हैं इसके एडवांटेज क्या है, इसका यूज़ करके हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो एडवांटेज ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क, तो फर्स्ट है कि आप फाइल शेयरिंग कर सकते हो, राइट। अगर आपका कनेक्शन ज्वाइंट है, आपका अगर आपने बस जनरली अभी तो लोगों का कंप्यूटर और वो सब बहुत यूज़ करने आ गया है तो इसका कुछ इतना डिफ़िकल्ट नहीं है, फिर भी एडवांटेज मैं इसका बता देती हूँ। अगर आपके पास किसी पेन ड्राइव में फ़ाइल पड़ी हो या फ़ोन में फ़ाइल पड़ी हो, उसको आपको कंप्यूटर के साथ, आपको कंप्यूटर में कुछ काम करना है तो आप क्या कर सकते हो, क्या करते हो यूएसबी कनेक्ट करते हो, राइट? यूएसबी कनेक्ट करके आप फ़ाइल शेयर कर देते हो या तो ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेते हो, उसको बोलते हैं वायरलेस कनेक्शन, राइट? या तो वाईफाई शेयरिंग करके फिर आप अपना जो भी उस दूसरे कंप्यूटर में पड़ा है उसको दूसरे कंप्यूटर में ले सकते हो। ये हो गया फ़ाइल शेयरिंग। सेकेंड है फ्लेक्सिबल एक्सेस, राइट? तो आप किसी के साथ भी video call, video chat, right, इस तरह से आप फ्लेक्सिबल एक्सेस कर सकते हो दूसरी जगह पर। आप यहाँ पर हो, फिर आपको बहुत दूर तक किसी से बात करनी है तो भी आप इस कनेक्शन की वजह से, COPUTER NETWORK की वजह से आप फ्लेक्सिबल एक्सेस कर सकते हो। तो ये एडवांटेज है। इंटरटेनमेंट कर सकते हो, सबको पता है, सोशल मीडिया हो गया, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, ये कितने यूट्यूब हो गया। तो इसी तरह से इंटरटेनमेंट ये सब हम, ये सब हम कैसे देख पाते देख पाते हैं? Because of COPUTER NETWORK इतना बड़ा है हमारा, जिसकी वजह से ये सब कुछ entertainment, file sharing, flexible access इस COPUTER NETWORK की वजह से ही आज हम कर पा रहे हैं, राइट? बेटर कम्युनिकेशन, राइट? तो हम किसी से फ़ोन पे बात करते हैं तो हमको बीच में कोई इंटरप्ट नहीं आता है, राइट? आप आपको कहीं दूर विदेशों में बात करनी हो, अदर कंट्री में बात करनी हो तो आराम से फ़ोन लगा के आप बात कर सकते हो, बीच में कहीं आपको इंटरप्ट नहीं आता है, कम्युनिकेशन करने में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो ये सब किसकी वजह से है? COPUTER NETWORK की वजह से। तो देखिए फिर इंटरनेट कनेक्शन आपको इजीली मिल रहा है, इंटरनेट कनेक्शन दिया होता है ग्लोबली, ये इंटरनेट कनेक्शन है, कहीं पे भी आप चाहो तो सब कनेक्ट कर लो, इंटरनेट एक्सेस आप इजीली कर सकते हैं, आप सभी इंटरनेट यूज़ करते ही हो, राइट? फिर नेक्स्ट है इन कि आप आराम से अपने लैपटॉप को किसी से भी जोड़कर, जैसे आपने लैपटॉप में से प्रिंट निकालनी है तो आपने अपने कंप्यूटर या लैपटॉप को कनेक्ट किया और आराम से आप प्रिंटर से प्रिंट निकाल सकते हो। वो आपको इतना एक्सपेंसिव नहीं पड़ता था, बट पहले के ज़माने में इतना काम करने के लिए बहुत सारा खर्चा हो जाता था, पर आज COPUTER NETWORK की वजह से इतना ईजी हो गया है और इनएक्सपेंसिव हो गया है, राइट? तो देखिए फिर इंस्टेंट एंड मल्टीपल एक्सेस है, आप आसानी से अपने लैपटॉप से किसी को भी ज्वाइन कर लो, प्रिंटर ज्वाइन कर लो, pen drive pen drive pen drive में से आपको कुछ चाहिए लैपटॉप में ज्वाइन किया और आपने एक्सेस कर लिया, वो तो क्या एकदम पलक झपकते ही आपको जो चाहिए होता है वो मिल जाता था। बाकी पहले के ज़माने में ऐसा नहीं होता था, बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता था, अगर हमें कुछ चाहिए हो तो हम पेन पेपर लेके जाते थे। पर आज के इसके आज जो है, आज इतनी टेक्नोलॉजी बढ़ गई है, जस्ट बिकॉज ऑफ कंप्यूटर एक नेटवर्क, जस्ट आपने कंप्यूटर कंप्यूटर को ज्वाइन कर दिया है, इसकी वजह से आप मल्टीपल एक्सेस आसानी से कर सकते हो।
फिर रिसोर्स शेयरिंग, आपको किसी को भी डेटा सेंड करना हो, आप यहाँ बैठे बैठे अदर कंट्री में, विदेशों में किसी को भी डेटा सेंड करना है तो आप आसानी से भेज सकते हो just because of computer networking. तो ये सारे एडवांटेज है कंप्यूटर नेटवर्किंग के। नेक्स्ट देख लेते हैं एप्लीकेशन ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क। तो एप्लीकेशन कौन कौन से, ईमेल सर्विसेज, राइट। आप ईमेल सर्विसेज से भी आप एक्सेस कर सकते हो, रिसोर्सेज शेयर कर सकते हो ईमेल सर्विसेज से। फिर टेलीकॉन्फ्रेंसिंग, सेम एडवांटेज जो है उसके एप्लीकेशंस भी हैं, बस एप्लीकेशन में बताया गया है कि आप क्या कर सकते हो उसके साथ। तो आप किसी के साथ भी वीडियो चैट कर सकते हो, जस्ट यहाँ से आपने कॉल लगाया, वीडियो चैट किया और वीडियो चैट कर सकते हो आप, राइट। बिजनेस एंड फाइनेंस का वर्क कर सकते हो। आज तो इतना टेक्नोलॉजी बढ़ गया, आराम से आप फ़ोन में बैठे बैठे ही अपना सब कुछ बिजनेस जो है वो संभाल सकते हो। फाइल एंड डायरेक्टरी सर्विसेज भी सारी होती हैं कंप्यूटर नेटवर्क में। आप सब लोग जानते हो कितना सब कुछ होता है। जस्ट आप जस्ट लैपटॉप में, आप लैपटॉप, फ़ोन, कितना कुछ आप आसानी से फ़ोन में कर सकते हो, डेटा एक्सेस कर सकते हो, आपको जो चाहिए सब कुछ आपको फ़ोन के अंदर ही, फ़ोन, लैपटॉप, आप जिसमें जस्ट बिकॉज कनेक्शन की एक खाली आपने, आपके पास इंटरनेट है, आपने कनेक्ट किया, नेटवर्क हो गया कंप्यूटर नेटवर्क का, तो उसकी वजह से ही आप इतना सब कुछ इजीली आपको प्रोवाइड हो, हो पाया है just because of computer network. तो देखिए अब टाइप कौन कौन से है कंप्यूटर नेटवर्क के। तो फर्स्ट टाइप है computer network can be categorize by their size well as their purposes. देखिए कंप्यूटर नेटवर्क को कैटेगराइज किया है उसकी साइज से और उसके पर्पसेस के यूज से। The size of network can be express by the geographic area. तो देखिए कंप्यूटर नेटवर्क के टाइप्स बहुत सारे हैं, तो उसी को, उसको किस तरह से डिफाइन किया है कि आपका जो जियोग्राफिक एरिया, मतलब कि उसके हिसाब से कि दूर का कैसा नेटवर्क है और पास का कैसा नेटवर्क है, उसके हिसाब से उसके टाइप्स को डिफाइन किया गया है। तो देखिए यहाँ पर टाइप मैं बता देती हूँ। फर्स्ट टाइप है local area network. Local area network में क्या होता है कि आपके आसपास का जितना नेटवर्क होगा उसे बोलते हैं LAN. LAN का फुल फॉर्म है लोकल एरिया नेटवर्क। सेकेंड है metropolitan area network MAN. Third है wide area network. Wide area network में क्या होगा कि दूर दूर तक आप जितना भी नेटवर्क आप अपना बिठा सकते हो उससे वो आएगा पूरा वाइड एरिया नेटवर्क में। लोकल एरिया नेटवर्क में जो आपके आसपास का होगा, मेट्रोपॉलिटन में जो मीडियम, मीडियम नेटवर्क होगा वो सारे आएंगे। तो उसको मैं डिटेल में अभी एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो लोकल एरिया नेटवर्क में क्या होगा, देखिए आपका पूरा जो एक आप कभी लैब में बैठे हो, राइट, लैब में गए होगे, स्टूडेंट हो गए तो राइट, तो आप लैब में गए तो सारे पीसी कैसे एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। एक खाली इथरनेट आपका ये वायर लंबा सा आपने देखा होगा अगर आप लैब में गए हो, वो सर्वर से कनेक्ट होता है।
राइट। उसी के साथ में सारे लाइन से जो आपके पीसी अटैच होते हैं, तो उससे क्या बोलते हैं हम अपने आसपास के नेटवर्क को बोलेंगे लोकल एरिया नेटवर्क। वो हमारा हो गया लोकल एरिया नेटवर्क जो एक इथरनेट से आपका ज्वाइंट है। आप लैब में गए होंगे ना, वही एग्जांपल है लोकल एरिया नेटवर्क का। लैब में गए, वहाँ पर कितने सारे पीसी एक साथ कनेक्ट होते हैं, तो उसे बोलते हैं local area network. Local area network is computer network that interconnect computer within a limited area such as residence, school, laboratory, university campus और ऑफिस बिल्डिंग। तो जैसे मैंने आपको बताया, आप लैब में गए होगे तो किस तरह से कनेक्टेड होते हैं पीसी, आपने देखे ही होंगे मोस्ट ऑफ। तो उसी तरह से ये आसपास के जितने इंटरकनेक्ट होते हैं कंप्यूटर, उसी को लिमिटेड एरिया होता है, इनका ज़्यादा वाइड एरिया नहीं कि आप यहाँ पे हो तो अदर कंट्री में भी आप नहीं। लोकल एरिया नेटवर्क जो आपके आसपास के कंप्यूटर होंगे वही सारे कनेक्ट होंगे, तो उसे बोलेंगे हम LAN एरिया नेटवर्क। देखिए नेक्स्ट है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, किसे बोलेंगे हम? A metropolitan area network is a computer network that interconnect with computer in a metropolitan area like area network क्या है? कंप्यूटर नेटवर्क है जो इंटरकनेक्ट है किसके साथ? आपके सिटी, पूरी सिटी का ले लो आप, राइट। पहला हम LAN हमने देखा वो किससे कनेक्ट था, खाली आपके रेसिडेंट में लगा हो, कॉलेज में लगा हो, यूनिवर्सिटी में, एक लैब के अंदर एक उसका वाई एक लिमिटेड एरिया होता है। पर मेट्रोपॉलिटन में क्या है कि पूरी सिटी के अंदर आपको कवर करेगा, उसको बोलेंगे हम मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। पूरी सिटी का जो कनेक्शन है, कितने में कनेक्टेड है आपका कंप्यूटर या लैपटॉप जिस जो भी है कनेक्ट है, वो पूरी सिटी का काउंट करेगा। MAN is larger than LAN but smaller than a area covered by a WAN. तो अभी मैं आगे वैन बताऊंगी क्या होता है, पर MAN जो है वो लार्जर है LAN से, राइट। तो ये मेट्रोपॉलिटन नेटवर्क लार्जर है LAN नेटवर्क से। It is also use in interconnection of server local area network. तो इसको आप लोकल एरिया नेटवर्क में भी यूज कर सकते हो, राइट, क्योंकि वो पूरी सिटी का कवर कर रहा है, मतलब ये लोकल एरिया भी कवर करता हो या को कवर करता है। तो देखिए इसका एग्जाम्पल है ये रहा। ये देखिए वेयर हाउस हो गया, सेंट्रल ऑफिस हो गया, ये सारे आपका सेंट्रल ऑफिस है कहीं सिटी में, राइट। जैसे सेंट्रल ऑफिस है कोई, वो वेयर हाउस से कनेक्ट होगा, ब्रांच ऑफिस उसकी होगी उससे कनेक्ट होगा, फैक्ट्री से, तो ये सारे कनेक्शन कनेक्टेड होंगे, तो इसे बोलेंगे हम मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं वाइड एरिया नेटवर्क। तो वाइड एरिया नेटवर्क क्या है? A wide area network is a computer network that exist over large scale geographical area. जैसे मैंने फर्स्ट बताया कि वैन के वाइड एरिया नेटवर्क में, तो देखिए a WAN connect different networks including local area network and metropolitan area networks. तो वैन में सारे ये दोनों आ जाएंगे, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क भी आ जाएगा और आपका LAN लोकल एरिया नेटवर्क, दोनों आप वाइड एरिया नेटवर्क में रख सकते हो, राइट। पर वाइड एरिया नेटवर्क सिंपल वो एक ही है, उसको आप किसी में नहीं ज्वाइन कर सकते हो, राइट। तो वाइड एरिया नेटवर्क समझ गए कि एक पूरा स्केल आपका जितना सिटी, पूरी कंट्री, अलग-अलग कंट्री सबसे कनेक्ट होगा आपका कंप्यूटर, उसे बोलते हैं वाइड एरिया नेटवर्क। तो देखिए it may be located within state और कंट्री और it may be inter connected around the world. पूरे वर्ल्ड में, स्टेट में, कंट्री में आपको जहाँ कनेक्ट करना हो आप वाइड एरिया नेटवर्क का यूज़ करके कनेक्ट कर सकते हो। तो देखिए एग्जाम्पल है और पूरे एशिया का पूरा दिया गया हुआ है यहाँ पर ग्राफ। तो यहाँ पर पूरा कनेक्टेड है, यहाँ पर पीसी है, कोई दूसरे कंट्री में, दूसरे कंट्री में, यहाँ पे देखिए ये सारे कनेक्टेड हैं एक दूसरे के साथ, तो उसे बोलेंगे हम वाइड एरिया नेटवर्क। तो ये था सारे टाइप्स ऑफ COPUTER NETWORK। तो नेक्स्ट हम आगे के टॉपिक इसके बाद देखेंगे दूसरे वीडियो में। आज के लिए इतना ही था, थैंक यू।